वह जब कुछ बोलते हैं तो बेचैन मन को सुकून मिल जाता है। वह जब कुछ सुनाते हैं तो दिल और दिमाग एक जगह स्थिर होकर सुनने लगता है। उनकी हर बात, हर कथा, हर भजन सोशल मीडिया पर छा जाते हैं। वह साइंस के स्टुडेंट रहे हैं, लेकिन अब एक चर्चित कथावाचक बन चुके हैं। वह मूल रूप से बिहार के सीवान जिला के रहने वाले हैं। हम बात कर रहे हैं मशहूर कथावाचक rajan ji maharaj की। rajan ji maharaj इन दिनों सीवान में हैं। आज हम rajan ji maharaj ke bare mein कुछ ऐसी खास बातें बताएंगे जिसके बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं। वैसे तो पूज्य rajan ji maharaj का परिवार सीवान के गुठनी प्रखंड का है, लेकिन परिवार बंगाल में जाकर बस गया। ऐसे में rajan ji maharaj का जन्म पश्चिम बंगाल के कोलकाता में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ। उन्हें बचपन से ही अध्यात्म में विशेष रुचि थी। उनका असल नाम राजन तिवारी है। उनकी प्रारंभिक शिक्षा कोलकाता के एक सरकारी स्कूल में हुई है। उन्होंने केमिस्ट्री में बीएससी किया था और उसके बाद एक कंपनी में नौकरी कर ली थी। rajan ji maharaj 2001 में प्रेम मूर्ति पूज्य संत श्री प्रेम भूषण जी महाराज के संपर्क में आए, जिसके बाद वो कथावाचक बन गए। उन्होंने 2011 में कोलकाता से ही वाचन चालू किया था। देश ही नहीं दुनिया भर में rajan ji maharaj की लोकप्रियता है। जो लोग इंस्टाग्राम और फेसबुक पर रील्स देखते हैं वो राजन जी महाराज के कई लोकप्रिय भजन सुन चुके होंगे। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाए, ये रील की दुनिया में सबसे ज्यादा लोकप्रिय है। इस भजन पर तमाम युवाओं ने रील वीडियो बनाए हैं। राजन जी महाराज के सीताराम का भजन बहुत प्रसिद्ध है। पूज्य rajan ji maharaj अपनी कथाओं से सभी का मन मोह लेते हैं। उनकी कथा को युवा भी सुनते हैं। rajan ji maharaj कहते हैं कि युवाओं को रामायण को एक बार जरूर देखना चाहिए और उसे अपने जीवन में लाना चाहिए। कई युवा उन्हें अपना आदर्श मानते हैं। वो अपनी कथा और भजन के लिए लाखों रुपए लेते हैं जो उनकी कथा व्यवस्था में लगते हैं, ताकि कथा सुनते समय लोगों को कोई समस्या ना हो और आराम से कथा सुन सके।